दोस्तो आज हम लोग कीबोर्ड में पाय जाने वाले सभी सिंबल का नाम जानने वाले हैं जितने भी ये चिन्ह आपको दिखाई दे रहे हैं इनका आखिर नाम क्या है और किस तरीके से हम इने अपने कम्प्यूटर या फिर लैप्टॉप में इस्तमाल करते हैं यकीन मानिए आप में से केवल 5% लोग ही जो है इन सभी सिंबल का नाम जानते हैं और आप में से काफी सारे लोग तो ऐसे भी हैं जिन्होंने अभी अभी कम्प्यूटर सीखना सुरू किया है और उन्हें जो है इन सिंबल में से केवल 2-4 सिंबल के नाम ही पता हैं तो दोस्तो अगर पाए जाने वाले सभी सिंबल का नाम पता है और इनको कैसे इस्तमाल करना है ये पता है तो बहुत ही अच्छी बात है लेकिन अगर आपको कीबोर्ड में पाए जाने वाले सिंबल के नाम नहीं पता है तो ये वीडियो आप पूरा जरूर देखेगा इस वीडियो के अंदर म मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं गुलाब गुरू कम्प्यूटर स्मार्ट क्लास वीडियो पसंद आएगा तो लाइक, सेयर और सब्सक्राइब तो आप जरूर करिएगा चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहला जो सिंबल है वो कुछ इस तरीके का है आप देख सकते हूँ कीबोड में स्कैप की के ठीक नीचे आपको इस सिंबल मिल जाता है और इस सिंबल का नाम है तिल्डे अगला जो सिंबल है वो कुछ इस तरीके का है और ये सिंबल भी आपको सिंबल की के तिल्डे मिलता है और इस symbol का नाम है exclamation mark जिसे हिंदी में जो है विस्म बोधक चिन भी बोला जाता है अगला जो symbol है वो इस तरीके का है और ये symbol जो है आपको दो नंबर की की में उपर की side में मिलता है और इस symbol का नाम है at sign सामान ने बोल चाल की भासा में हम लोग इसे add the rate भी बोलते हैं और ये symbol ज्यादा तर जो है Gmail वगेरा में यूज होता है अगला जो symbol है वो कुछ इस तरीके से है और इस symbol के बारे में आप में से काफी सारे लोग जानते भी होंगे ये symbol जो है आपको three number key पर उपर की side में मिलता है और इस symbol का नाम है hash sign सामान ये बोलचाल की भासा में लोग इसे hatch बोलते हैं लेकिन इसका वास्तविक जो नाम है वो है has और इसे hashtag के नाम से भी जाना जाता है जितने भी लोग YouTube पर वीडियो बनाते हैं वो hashtag इस्तमाल करते हैं इसके अलावा social media जितने भी platform है उस पर hashtag का इस्तमाल होता है अगला जो symbol है वो कुछ इस तरीके का है और ये symbol आपको keyboard में 4 number वाली row पर उपर की side में मिलेगा इस symbol का नाम है dollar का sign ये एक तरह से एक currency है dollar की currency काफी सारे देशों में जो है चलती है जैसे की अपने इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो है रूपी चलता है रूपी का symbol कुछ इस तरीके से होता है आप इसे देख सकते हो तो ठीक इसी तरीके से ये जो dollar का sign है ये भी जो है एक currency है अगला जो symbol है वो कुछ इस तरीके का है और ये सिंबल आपको जो है पांच नमबर की पर उपर की साइड में मिलता है और इस सिंबल का नाम है परसेंट साइन और इस सिंबल को हम लोग हिंदी में जो है परतीसत के नाम से भी जानते हैं बात करें अगले सिंबल की तो अगला सिंबल कुछ इस तरीके का है और ये कीबोर्ड में 6 नंबर की कीपर उपर की साइड में मिलेगा इस सिम्बल का नाम है कैरेट साइन हिंदी में इसे घात का सिम्बल भी बोला जाता है और अंग्रेजी में इसे कैरेट साइन बोला जाता है बात करें अगले सिम्बल की तो अगला सिम्बल कुछ इस तरीके का है जो बात करें अगले symbol की जो की आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देता है और ये symbol आपको जो है eight number की keeper उपर की side में मिलेगा इस symbol का नाम है एस स्टरिक्ट, sign या फिर इसे star के नाम से भी जानते हैं और इस symbol को हम लोग गुना का भी symbol कहते हैं जब हमें computer या फिर laptop में गुना करना होता है तो हम इसी symbol का इस्तमाल करते हैं तो इस symbol का नाम है strict sign या फिर star या फिर आप गुना भी कह सकते हो बात करें अगले symbol की जो की आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देता है और ये symbol आपको ninth number वाली keeper मिलता है उपर की side में इस symbol का नाम है open round bracket इसे हम लोग जो है छोटा कोस्टक भी बोलते हैं बात करें अगले symbol की जो की बिल्कुल इससे मिलता है और ये symbol आपको जो है zero वाली keeper उपर की side में मिलता है और इस symbol का नाम है close round brackets या फिर बंद छोटा कोस्टक आप बोल सकते हो ये दोनों को मिलागर के छोटा कोस्टक हिंदी में बोला जाता है और round bracket जो है अंग्रेजी में बोला जाता है बात करें अगले symbol की जो की आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देता है ये symbol आपको keyboard में 0 button के ठीक बगल में मिलता है और इस symbol का नाम है hyphen इसको minus भी बोलते हैं और इसको dash भी बोलते हैं जब हमें computer या फिर laptop में घटाने का काम करना होता है यानि minus करना होता है तो हम इसी symbol का इस्तमाल करते हैं और इस symbol को hyphen भी बोला जाता है और dash भी बोला जाते हैं बात करें अगले symbol की तो अगला symbol कुछ आपको इस तरीके से दिखाई देता है जो कि आपको minus वाले symbol के ठीक उपर ही मिलता है और इस symbol का नाम है underscore इस symbol को जो है underscore के नाम से जानते हैं बात करें अगले सिंबल की तो अगला सिंबल आपको कुछ यस तरीके से दिखाई देता है इस सिंबल के बारे में आप सभी लोगों को पता होगा कि इसे जोड का सिंबल बोलते हैं और अंग्रेजी में इसे जो है plus बोला जाता है ये सिंबल आपको backspace के ठीक बगल में मिल जाता है जैसा कि आप keyboard में देख सकते हैं बात करें अगले सिंबल की तो अगला सिंबल कुछ इस तरीके से आपको मिलता है जो कि आपको plus button में ही नीचे की side में मिल जाता है इस सिंबल का नाम है equal हिंदी में इसे बराबर का निसान बोलते हैं बात करें अगले सिंबल की तो अगला सिंबल कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देता है जो कि keyboard में आपको कुछ यहाँ पर दिखाई देता है और इस सिंबल को हम लोग curly bracket के नाम से जानते हैं और यह curly bracket जो है open हुआ है इसलिए जो है इसे open curly bracket बोला जाता है बात करें अगले सिंबल की तो अगला सिंबल कुछ इस तरीके से है और इसको भी हम लोग curly bracket ही बोलते हैं लेकिन यह close curly bracket है curly bracket को हम लोग हिंदी में जो है मजला कोस्टक भी बोलते हैं बात करें अगले सिंबल की तो अगला सिंबल कुछ इस तरीके से दिखाई देता है जो कि आपको curly bracket वाले बटन में ही मिल जाता है और इस सिंबल का नाम है open square bracket वैसे इसको square bracket बोला जाता है लेकिन यह open हो रहा है तो इसलिए इसको जो है open square bracket बोला जाएगा अगला सिंबल है square bracket लेकिन यह जो है आपको curly bracket में ही मिलेगा और इसको जो है हम लोग close square bracket बोलते हैं हाला कि यह square bracket ही है लेकिन यह close हो रहा है तो इसका नाम जो है close square bracket कहलाएगा वैसे मैंने अभी आपको बताया है कि यह जो आप और ये दो जो आपको जो bracket मिल रहे हैं इसको curly bracket बोलते हैं या फिर हिंदी में इसे मजला कोस्टक आप बोल सकते हो और इसी के नीचे ये जो कोस्टक आपको मिल रहे हैं square वाले इसको जो है square bracket बोलते हैं या फिर हिंदी में आप इसे जो है बड़ा bracket बोल सकते हो बात करें बात करें अगले सिंबल की जो कि आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देता है और ये सिंबल आपको जो है बैक स्पेस के ठीक जो नीचे बटन है जिसमें खड़ी लाइन है उसी में आपको ये सिंबल मिल जाता है और इस सिंबल का नाम है बैक स्लेस बात करें अगले सिंबल क तो अगला सिंबल आपको semi colon वाले सिंबल में ही कुछ इस तरीके का सिंबल मिल जाता है इस सिंबल को जो है हम लोग सिर्फ colon के नाम से जानते हैं जिसे हम लोग गडित की भासा में अनुपात के नाम से भी जानते हैं बात करें अगले सिंबल की तो अगला सिंबल आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देता है जो की एंटर की के ठीक बगल में है इस सिंबल का नाम है एपस्ट्रॉफी या फिर सिंगल कोट के नाम से भी इस सिंबल को जाना जाता है बात करें अगले सिंबल की तो अगला सिंबल आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देता है जो कि epistrophe वाले symbol के ठीक जो है उपर ही ये symbol आपको मिल जाता है इस symbol का नाम है double quote बात करें अगले symbol की तो अगला symbol कुछ आपको keyboard में इस तरीके से दिखाई देता है और इस symbol का नाम है less than और हिंदी में इसे जो है से छोटा के नाम से भी जानते हैं बात करें अगले सिंबल की तो less than में ही एक और सिंबल आपको मिलता है जो कि कुछ इस तरीके से दिखाई देता है इस सिंबल का नाम है कॉमा हिंदी में इसे जो है अल्प बिराम के नाम से जानते हैं बात करें अगले सिंबल की तो अगला सिंबल कुछ इस तरीके से आपको कीबोर्ड में दिखाई देता है इस सिंबल का नाम है greater than या फिर आप इसे हिंदी में से बड़ा के नाम से भी जानते हैं बात करें अगले सिंबल की तो आपको ये सिंबल जो है से बड़ा यानि greater than वाल नाम से जाना जाता है बात करें अगले सिंबल की तो अगला सिंबल कुछ इस तरीके से आपको कीबोर्ड में दिखाई देता है जो की राइट साइड में जो question mark का button है उसी में आपको ये symbol दिखाई देगा इस symbol का नाम है forward slash बात करें अगले symbol की तो forward slash बाले button में ही आपको ये symbol मिलता है इस symbol को कहा जाता है question mark हिंदी में इसे प्रसनवाचक चिन भी कहा जाता है तो दोस्तो keyboard में जितने भी symbol थे उन सभी symbol के बारे में मैंने आपको एक एक करके काफी अच्छे तरीके से बताया है तो दोस्तों कीबोड में जितने भी सिंबल होते हैं इन सभी सिंबल के नाम मैंने आपको बता दिये हैं अब हम लोग जो है जान लेते हैं कि आप इन सिंबल को कैसे यूज करोगे इन सिंबल को कैसे यूज करना है इसे जानने से पहले यहाँ पर आपको छोटी सी बात का ध्यान देना है कि keyboard में जितने भी बटन है अगर उन बटन में दो चिन आपको मिलते हैं यानि दो चीजे लिखी हुई है जैसे कि इसमें hatch भी है और 3 भी है इसी तरीके से यह जो एक के उपर सिंबल है एक्सक्लामेशन का उसको यूज करना है तो shift के साथ यूज करेंगे इसी तरीके से अगर add the rate हमको यूज करना है तो shift के साथ ही करेंगे hatch भी करना है तो shift के साथ dollar, percentage, ghat का symbol, ampersand या end का symbol, strict का symbol या फिर इसे star का symbol भी बोलते है open round bracket, close round bracket, hyphenation का symbol या फिर जो है plus का symbol तो अगर आपको in symbol को यूज करना है जो उपर की side में बने हुए है तो आपको साथ में shift key को दबा करके in key को दबाना है समझ में आ रहा है आपको कि कैसे आप in symbol को use करोगे, जितने भी symbol in key पर बने है अगर आप इनको use करना चाहते हो तो आपको shift बटन को दबा के ये वाला shift बटन दबा लीजिए या फिर ये वाला, फिर in button को दबाईए तो उपर वाले symbol आटोमेटिक बनेंगे अगर आपको इनके नीचे वाले symbol को use करना है तो without shift का ये काम करेगा, जैसे कि अगर मुझे minus का symbol use करना है तो मैं सिर्फ और सिर्फ ये जो minus वाला button इसको दबा दूँगा, तो minus का symbol आ जाएगा, और equal का symbol दबाऊँगा, तो सिर्फ और सिर्फ equal का symbol आएगा, shift नहीं दबाना है, तो आपको shift बटन को दबा करके इस बटन को दबाना है, लेकिन अगर आपको नीचे वाले symbol को इस्तमाल करना है, तो without shift ये काम करता है, अब बात कर लेते हैं, curly bracket तो curly bracket जो है उपर है, इसलिए हम shift के साथ curly bracket को use करेंगे, open और close, अगर square bracket यानि ये जो बड़ा bracket है, इसको use करना है, तो without shift हम use करेंगे, तो ये बड़ा वाला bracket जो है use होगा, समझ रहे हो, देखिए इस तरीके से, इसके बाद जो है, यहाँ पर ये जो खड़ी लकीर है, उसको use करना है, तो इस तरीके से shift के साथ उसको use करेंगे, और backward select को use करना है, तो बिधा shift का उसको use करेंगे, और इसी तरीके से, अगर आप इस में जो है, double coat लगाना चाहते हो, तो shift के साथ press करोगे, इस वाली बटन को, तो double coat लग जाएगा, लेकिन अगर without shift करोगे, तो single coat इस तरीके से लग जाएगा, ठीक यह, इसी तरीके से, अगर आप जो है, छोटा वाला symbol बनाना चाहते हो, त तो shift के साथ आपको press करना है, लेकिन अगर आप without shift करोगे, तो comma बनेगा, उसी तरीके से अगर आप shift के साथ, बड़े वाले symbol को बनाना चाहते हो, तो बनेगा, यानि shift के साथ इस वाले button को press करोगे, तो बड़ा वाला symbol बनेगा, without shift अगर इसको press करोगे, तो dot यानि यानि ये जो पूर विराम का symbol आ जाता है, वो बन जाएगा, इसी तरीके से question mark लगाना है, तो shift के साथ बनेगा, without shift का अगर इस button को press करोगे, तो forward slash लग जाएगा इस तरीके से, समझ रहे हो, इस तरीके से आप अपने keyboard में दिये गए, सभी symbol को use कर सकते हो, बस symbol को use करते वक्त, ये आपको ध्यान देना है, कि जिस भी button के ऊपर symbol बने हुए है, वो shift के साथ प्रेस होंगे, अगर नीचे symbol बने हैं, तो without shift के प्रेस होंगे, तो दोस्तो इस वीडियो के अंदर, मैंने आपको keyboard में जो symbol होते हैं, उनका नाम बताया है, कि उनको किस नाम से जाना जाता है, इसके बाद मैंने आपको उन्हें use भी करके दिखाया है, कि आप किस तरीके से इन्हें use कर सकते हो, उमीद करूँगा ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, वीडियो को लाइक करिए, अपने friends and family के साथ भी इस वीडियो को शेर करिए, और अगर आप चैनल पर नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियो, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजेगा, अगर आपके मन में कोई सवाल है, तो आप हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताइएगा, मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब ते के लिए जाए हिंद बंदे मातरम